यूटूब चैनल पर दोस्तों आज अपन बात करने वाले हैं जो बिहार में सिविल कोड के वेकेंसी निकले हैं उसमें कलरक के भी पॉस्ट हैं स्टेनोग्राफर के भी पोश्ट हैं और आपके प्यून के भी पोश्ट हैं तक्रीवन साथ हजार च्छेस बान में यानि कि तक्रीवन 3700 आप मान के चलो की वैकेंसी निकले हैं तो इसमें आज अपन डीटेल एनलैसिस करेंगे किसके कलरकि के कैसे कोशल पूशे जाते हैं किस तरह से पीछे फिश्ट पूश पूछे गए अभी क्या कैप पैटर्न है कासे कोशल पूशे जाएंगे और कितना कट- 미्त है क्या आपके तमाम जो जो प्यून है उसका भी दे दूँगा क्योंकि एक ही वीडियो में सभी का सिलेवस को कवर करना मुश्किल है तो लंबा भी वीडियो हो जाएगा तो आज अपन सिर्फ और सिर्फ क्लार किकी वेकंसी के बारे में डिसकस करेंगे ठीक है तो सुरुआत से देखिएगा और चैन लेकिन चुनाब का अब महौल आने वाला है तो वेकंसी आनी चालू हो जाएगी आपको भी पता है इसकी वेकंसी जो निकली थी क्लारक की वह पिछली वार निकली थी और 2016 में और इसका रिकूट्मेंट फाइनल हुआ था और 2018 में मेरा भाई जोईन किया है इसी क्लारक को 38 में लग जा था आप 16 के लास्ट में या मैं मुझे याद है कि तक्रीवन चटके परव था समय इसका जोईनिंग होगा तो आप समझ सकते हैं कि कि इतना लंबा कीचा था लेकिन इसका लब नहीं कीचेगा क्योंकि इलेक्सन बीच में है और तमाम जो आपने देखा होगा बिहार SSE का जो नोटिफिकेशन है उसमें यह रखा है कि हम इतना दिन के अंदर सब चीज करवा लेंगे तो इसका भी तमाम जो चीज़े हैं हलाकि सुला तक अपलोड करनी है तुरंत एक दो दिन में आपको पता ही चल जागा लेकिन एक्सपेक्टिड यहीं चीज़े है देखिए कलरकी वेकेंसी इसमें 3325 वेकेंसी है कितने है तीन हजार काफी संख्या में आप मांद के चलो लेकिन सबसे बड़ी इसमें डिमेरिट यह है कि यहां कर सकते हैं कि लड़कियों के पॉंट आव यू से मेरिट यह है कि 35% लड़कियों का इसमें जिजर्व है ठीक है अब इसमें भी कौन से लोग भर सकते हैं जो आपका अधर अस्टेट है वो जेडाल में जैनरल में ऐखें वाले को अरच्छर मिलेगा विहार बाले भी जेनरल है तो जेनरल में ही रहेंगे लेकिन ओबी सी हो इडव्लू एस हलाकि एडव्लू एस और उसके बाद ओबी सी में दो कैटेगरी आ जाते हैं बीसी और बीसी वन बीसी टू आ जाते हैं तो वह सब रिलेक्सेशन यहां पर मिल जाता है डेट आपके फॉर्म रहा है एस्टी का मतलब कि तमाम जो अरच्छन की जो सुविदाएं है बिहार में लागू वह आपको मिलेगी ठीक है सेलेरी की बात करें तो अस्टार्टिंग में आपको 32-33 के अप्रॉक्स लेकिन इंसेंटिव बगेरा जोड़ के कहां पर पोस्टिंग होता है 35 के आपको 24-33 है नो यह जो आपके मान के चल सकते हो कि यह के जो हिसका जैसा पुछ होता है नोई कि जूंए हैने हैं, कि इसके हम बर्कलोड को भी समझेंगे क्योंकि जो मेरे भाई है वो काम कर रहे हैं इसमें तो मुझे पता है कि बर्कलोड क्या है क्वालिफिकेशन ग्रेज्विएशन होना चाहिए सिंपल कोई भी ग्रेज्विएशन चलेगा ठीक है कंप्यूटर का नौलेज खुज रहा है देखिए सबसे वड़ी कंप्यूटर का नौलेज खुज रहा है तो मेरे साथ यह साहीं हुआ था बिहार से सिकांटर लेवल में कंप्यूटर का नौलेज लिख दिया था लेकिन बाद में क्या मांग रहा था कि कंप्यूटर का सर्टिफिकेट भी चाहिए यानिकि होता है कंप्यूटर नौलेज की डिग्रिया मिलती है डिप्लोमा की आप जाएगा किसी भी से बोलेगा कि हमको रेजिस्टर ध्यान देजेगा रेजिस्टर होना चाहिए गवर्मेंट से तो वहां जाएगा पास च्छे सो रुप्या में आपको मांक सीट और आपको सर्टि अई लिएकलि लेते हैं चलिए हलांकि जलूरी नहीं है लेकिन कभी भी कुछ भी हो सकता भी आतकी बात करें ठेका तो एक रिख लिए चैनल की बात करें यहां पर दिकी घाны होता था इसका जो एक क्जाम हमोड़ीक्न होता ता लेकिन इसके अफ्य में ये वाइगा रल्यक है तो इसमें नंबर ऑफ कंडिडेट वाले भी कूदेंगे यूपी और आपके जारखनवाले तो बंगार वाले भी कूदेंगे जैसा कि मैंने देखा है कि बहुत सारे लोका सेलेक्शन भी हुआ है तो तक्रीवन बादा से चौदर लाख इसमें फॉर्म अपलाई होंगे ही ह होंगे 12-14 राख होंगे तो यानि कि इसको पीटी लेना मजबूरी है तो पीटी भी होगा और पीटी का नंबर कोई माइन नहीं रखता है मैंस के नंबर पर आपका सेलेक्शन होगा पैटर्न अगर बात करें तो आपका हिंदी के 30 कोशन इंग्लिस के 30 कोशन मैस के 25 कोशन और इंटर्विव के 15 नंबर मिलेंगे कहने का मतलब यह है यह पहले सब्जेक्टिव हुआ करता था जब 2016 में वेकिंसी आई थी तो यह सब्जेक्टिव हुआ करता था लेकिन इतने सारे लोगों का सब्जेक्टिव आप पॉसिवल नहीं है ओए मार्क्स बेश्ट आपके यह एक्जाम होगे यानि कि एक नंबर के या एक कोशन को चार नंबर भी कर सकता है अगर निगेटिव को रखता है तो अभी हलांकि पैटर रिलीज नहीं हुआ है लेकिन एक्सपेक्टेड यहीं है कि यही सब चीजे होगी तो तीन दिन में आपको तो पता चाल नहीं कर रहा हूं तो नीचे से सथर्क्स नहीं होता साठ्थ पर से नीचे लाते हैं तो यहां तो नंबर है तो तकरीबन आप कर सकते है कि बात करें कि एंटर्वियों में आपको आप वहाँ पर चले जाए तब भी आपको पाशनमर मिल जाएगा ठीक है मिल ही जाता है मतलब मिल ही क्या मिल जाता क्या चलिए एक्जाम डेट इक्सपेक्ट की बात करें तो एक्जाम के कब होगा तो देखें आपके अक्टूबर तो फॉर्म फिलप ही होगे बाद में फिर क सायवर क्यूब करते हैं तो उसको मूडियां नवंबर तक उसको अगेरा करेगा उसके बाद होसकता है तो जनवरी के मीड में आपके एक्जाम हो जाएंगे जनवरी के मीड में या जनवरी के लाश्ट भी जा सकते हैं लेकिन हाद जनवरी में होने की संभाव नाएं है एक्जाम कितने दिन चलेगा देखेगा अगर पीटी की हम बात करें तो ओविएसर के 14-15 लाख लोग लोग ने पढ़ रखा होगा यह से वाले इंग्लिस भी पढ़ रखे होंगे जीडी वाले हिंदी भी पढ़ रखे होंगे तो यानि कि आपको एक ने एक सब्जेक्ट तो नहीं पढ़ा होगा या तो हिंदी आपने पढ़ा होगा तो इंग्लिस नहीं पढ़ा होगा इंग् 789 यानि कि कहने का मतलब हिंदी मैं 6th class तक ही पढ़ा था उसके बाद 7th से मैं संस्कृत ले लिया था तो हिंदी इतना टफ नहीं आता है जितना इंग्लिस में थोड़ा सा रूल रेगुलेशन बहुत सारे चीजे है वह रहता है लेकिन हिंदी उतना टफ नहीं रहता आम बोल लेना है तो हिंदी भी बढ़िये से पढ़िये मैं सबीने पढ़ रखा होगा और पढ़ना भी चाहिए ठीक है तो यह है और अगर हम इंटर्व्यू की बात करें तो जैनली किटना नंबर मिलता है यहां पे साथ से आठ नंबर जैनली सब को मिलता लेकिन अगर आप कि उनके भी वेकिंसी है उसमें तो वह सभी के लिए भी अलग-अलग से वीडियो में बना दूंगा तो बन रहेगा चैनल के साथ चैनल पर नए है तो सब्सक्राइब करने जगा बिहार से संबंदिन जितने भी अपडेट आएंगे मैं आपको प्रोवाइड कर दूंगा त कर्वाइब करैनल दीतन माये घञे है तो सक कर्षी है उनके सभाइब कर मिला चिए प्रवाइब करेंज घजार निए दोतन दूरी में ढुष का दोता लli बना ऊखेंगे मैं इ Neben CD1 Solar